हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। गाइस, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फोन के Notification Panel को चेंज कर सकते हो, कैसे आप Notification Panel को कस्टमाइज कर सकते हो, चाहे आप किसी भी कंपनी का फोन यूज करते हो, Oppo, Vivo, Realme, Redmi, Samsung, सभी फोन के Notification Panel को कस्टमाइज करके उसके कलर को, लुक को, डिजाइन को पूरी तरह से चेंज कर सकते हो, जो कि देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। गाइस, इस video में आपको दो ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो कि काफी ज्यादा यूनिक है, जिनको आप यूज करके अपने Notification Panel को एक नया लुक दे सकते हो। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अब गाइस, आपको सबसे पहले अपने फोन में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है जिसका नाम है एम आई कंट्रोल सेंटर। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक भी दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इसका सेटअप करना है। गाइस, सबसे पहले मैं आपको अपने फोन का Notification Panel दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह का है। अब हम इसको चेंज करते हैं। गाइस, जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा और इसमें आपको तीन परमिशन सबसे पहले अलाउ करने होंगे। तो यहाँ पे हम इन तीनों को एक एक करके अलाउ कर देते हैं। तो गाइज, यहाँ पे हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया है। गाइज, आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है और आपका जो कंट्रोल सेंटर है कुछ इस तरह का दिखेगा। गाइज, इसको आप अपने तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो। दोस्तों, इसकी खास बात यह है कि जब आप यहाँ पे राइट साइड से स्वाइप करोगे तो आपका कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाएगा और जब आप यहाँ पे लेफ्ट, लेफ्ट साइड पे स्वाइप करोगे तो गाइज आपका Notification Panel ओपन हो जाएगा। जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे आपको यहाँ पे शो होंगे। गाइज, यहाँ से आप नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हो, उनके रिप्लाई कर सकते हो। तो इस तरह आप अपने नोटिफिकेशन को देख सकते हो। और यहाँ जब आप इस तरह स्वाइप करोगे तो कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाएगा, यहाँ से आप अपने फोन को ऑपरेट कर सकते हो। इसमें आपको काफी सारे सेटिंग्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको जो दो ऑप्शन मिलते हैं वो है नोटिफिकेशन सेट और कंट्रोल सेंटर। जिसका भी सेटिंग आप करना चाहो आप उस पर टिक करके सेटिंग कर सकते हो। गाइज, यहाँ पे कंट्रोल सेंटर पे टिक है। अब हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। यहाँ पे आपको जो पहला ऑप्शन मिलेगा वो है लेआउट, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज, आप कंट्रोल सेंटर के लेआउट को यहाँ से चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। आपको पहला जो ऑप्शन मिलेगा वो है क्विक सेटिंग आइकन शेप। आप इस पे क्लिक करके आइकन के शेप को चेंज कर सकते हो। आपको यहाँ पे काफी सारे शेप मिलेंगे, जो भी आपको पसंद आए आप उसको अप्लाई कर सकते हो। जैसे गाइस, यहाँ पे फ्लावर का शेप दिया गया है, हम इस पे टिक करते हैं तो हमारा जो कंट्रोल सेंटर है उसका जो शेप है यहाँ पे फ्लावर के आकार का हो चुका है। गाइज, इस तरह आप बहुत ही आसानी से शेप को कस्टमाइज कर सकते हो।
इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा टाइटल ग्रिड का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइस आप यहाँ से ग्रिड को कस्टमाइज कर सकते हो, टू इंटू टू कर सकते हो, थ्री इंटू थ्री कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आए आप उसको सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हम इसको टू इंटू थ्री कर देते हैं, टू इंटू फोर कर देते हैं, तो इस तरह आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा टाइटल ग्रिड, तो यहाँ पे आप देख सकते हो टू इंटू फोर सेट है, तो आप इसको थ्री इंटू फाइव कर सकते हो, वन इंटू थ्री कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह आप इसको कस्टमाइज करके अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको टाइटल साइज का ऑप्शन मिलता है, आप इसके साइज को भी अपने हिसाब से बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो। अब गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्मॉल कॉर्नर का, जब आप इस पे टिक कर दोगे तो दोस्तों यहाँ पे ये जो कॉर्नर है शार्प हो जाएगा, और यहाँ पे जब आप इसको ऑफ कर दोगे तो आप देख सकते हो कॉर्नर फिर से चेंज हो चुका है, रोटेट हो चुका है। गाइस इस तरह आप कॉर्नर को भी यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह के काफी सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। अब हम यहाँ पे बैक आते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे कलर पे क्लिक करना है और गाइस यहाँ से आप कलर को कस्टमाइज कर सकते हो, कलर को चेंज कर सकते हो। इसमें आपको कलर के काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। अब गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड टाइप का, आपको इस पे क्लिक करना है। इसमें भी आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है सॉलिड कलर, दूसरा लाइव ब्लर, तीसरा इमेज ब्लर। जैसे यहाँ पे हम इमेज ब्लर पे क्लिक कर देते हैं। गाइस जब आप इमेज ब्लर पे क्लिक करोगे तो आपके फोन के होम स्क्रीन पे जो फोटो लगा होगा, वॉलपेपर लगा होगा, वो कंट्रोल सेंटर के बैकग्राउंड में शो हो जाएगा। और गाइस आप यहाँ से उसको ट्रांसपेरेंट कर सकते हो, अमाउंट को ब्लर कर सकते हो, मतलब गाइस आप यहाँ से उसको कस्टमाइज कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कस्टम इमेज का, आप यहाँ पे क्लिक करके गाइस अपने फोटो को भी कंट्रोल सेंटर पे सेट कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे फोन की जो गैलरी है वो ओपन हो चुकी है। अब हम फोटो पे क्लिक करते हैं और गाइस आपको यहाँ से उस फोटो को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप लगाना चाहते हो। तो यहाँ पे हम एक फोटो सेलेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पे हमने ये वाला फोटो सेलेक्ट कर लिया है। अब गाइस आपको क्या करना है कि इसको क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक कर देना है और गाइस यहाँ पे आपको जो ट्रांसपेरेंसी है इसको आपको फुल कर देना है और ब्लर अमाउंट को लो कर देना है, बिल्कुल भी आपको इसको नहीं बढ़ाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे कंट्रोल सेंटर के बैकग्राउंड में हमारा फोटो सेट हो चुका है। तो इस तरह आप अपना फोटो भी कंट्रोल सेंटर के बैकग्राउंड में सेट कर सकते हो, जो कि देखने में काफी स्टाइलिश और अच्छा लगता है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डार्क मोड का, आप इसको भी इनेबल कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड कलर का। गाइस आप इसके बैकग्राउंड के कलर को भी चेंज कर सकते हो, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और गाइस आपको उस कलर को सेलेक्ट करना है जिसको आप बैकग्राउंड में सेट करना चाहते हो। तो यहाँ पे जैसे मैं रेड सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देता हूँ।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो जो बैकग्राउंड है वो रेड हो चुका है। तो इस तरह आप बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। इसके बाद नोटिफिकेशन बैकग्राउंड कलर को भी आप चेंज कर सकते हो। गाइज यहाँ से जो Notification Panel है इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हो, इसके भी बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पे एक्टिव टाइटल कलर का ऑप्शन है, आप टाइटल के कलर को चेंज कर सकते हो। अगर आप टेक्स्ट के कलर को चेंज करना चाहते हो तो आप इस पे क्लिक करके टेक्स्ट के कलर को चेंज कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ब्राइटनेस स्लाइडर कलर का। दोस्तों जब आप यहाँ से ब्राइटनेस को बढ़ाते हो, कम करते हो, इसके कलर को भी आप चेंज कर सकते हो। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और गाइज अपने पसंदीदा कलर को चूज करना है। जैसे यहाँ पे हम ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। अब हम स्लाइड करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो जो ब्राइटनेस स्लाइडर है उसका कलर चेंज हो चुका है। तो इस तरह आप इसके कलर को भी चेंज कर सकते हो। दोस्तों इस तरह आप अपने फोन के Notification Panel और कंट्रोल सेंटर को कस्टमाइज कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको दूसरे एप्लीकेशन के बारे में बताता हूँ। अब गाइस हमारा जो दूसरा एप्लीकेशन है इसका नाम है MIUI इफी। ये भी आपको प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा और गाइस यहाँ पे आपको काफी सारे परमिशन अलाउ करने होते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है और गाइस यहाँ पे हैंडल पे, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे सर्विस नॉट रनिंग आपको इसको इनेबल कर देना है और गाइस ये इनेबल हो जाएगा। आपको यहाँ पे परमिशन को अलाउ करना है। गाइस यहाँ पे हमने परमिशन को अलाउ कर दिया है और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो एक कर्सर बन चुका है। इसका जो Notification Panel है वो नीचे से ऊपर आता है। यहाँ पे आपको इस तरह स्वाइप करना होगा और गाइस आपका जो Notification Panel है वो ओपन हो जाएगा। गाइस इसका फायदा ये है कि आप एक हाथ से चला सकते हो, क्योंकि आजकल जितने भी स्मार्टफोन आ रहे हैं वो काफी बड़े हो चुके हैं। जब आप एक हाथ से स्मार्टफोन यूज करते हो तो आपका जो फिंगर है वो ऊपर Notification Panel तक नहीं पहुंच पाता है। गाइस जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अप्लाई कर लोगे तो आप नीचे से ही अपने Notification Panel को स्वाइप कर सकते हो और गाइस काफी इजी टू यूज है। दोस्तों जब आप Notification Panel को अप्लाई करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। इसमें भी आपको काफी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिलेंगे। आपको इस पे क्लिक करना है और गाइस इसका सेटिंग ओपन हो जाएगा। दोस्तों सेम उसी तरह इस एप्लीकेशन को भी आपको कस्टमाइज करना पड़ेगा। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। गाइज उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए जानकारी रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।